नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बैक टू स्कूल पर। दोस्तों ईवीएस का कोर्स मैं शुरू कर रहा हूं और ईवीएस के कोर्स में ईवीएस का कंटेंट हम शुरू करेंगे, है ना। ईवीएस का जो कंटेंट है वो शुरू करेंगे। ये सीधा सीधा आपका यूपी टेट में आएगा, एमपी टेट एग्जाम के लिए होगा, रीट एच टेट के लिए होगा। इसके अलावा आपको पता है सी टेट में पंद्रह नंबर का जो कंटेंट आता है ये उसके लिए भी है, है ना। बिल्कुल जो जो छह थीम है उसके अलावा जो भी कंटेंट है सारी चीजें मैं आपको इसमें कराऊंगा। यानी कि सभी एग्जाम के लिए, सभी टेट एग्जाम के लिए आप इस ईवीएस के कोर्स को देख सकते हैं, है ना। तो आज हम इसमें पहला चैप्टर वन परिवार यानी कि फैमिली को डिस्कस करने वाले हैं। हम इसमें फैमिली के बारे में डिस्कस करेंगे, फैमिली कितने प्रकार की होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, फैमिली का महत्व क्या है और इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा। यानी कि हर जो चैप्टर मैं आपको आगे पढ़ाने वाला हूं उस चैप्टर में मैं कुछ आपको ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जितने भी बच्चे जुड़ चुके हैं सभी को हेलो, सभी को हाई, सभी को गुड इवनिंग। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आपका जो ईवीएस का कोर्स है वो आपके सी टेट एग्जाम से पहले मैं आपको कवर करा दूंगा, चाहे वो एच टेट हो, यूपी टेट हो, चाहे वो एमपी टेट हो, सभी एग्जाम से पहले मैं आपका ईवीएस का कोर्स करा दूंगा, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अच्छा, आपको एक इंफॉर्मेशन है कि आप लोग ये जो चैनल है हमारा दूसरा चैनल है, यानी कि इसको मैं चलाता हूं सरकारी अध्यापक। इस चैनल का नाम है, इंग्लिश में सरकारी लिखा है, हिंदी में अध्यापक लिखा है। इसको जाकर आप लोग सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को इसके ऑल पर सेट कर लें। देख सकते हैं यहाँ पर आप मैथ्स पेडागोजी का कोर्स चल रहा है, है ना। तो तीन लेक्चर हो चुके हैं, आगा के, आगे का लेक्चर भी बहुत जल्द आ जाएगा। इसके अलावा आप लोग मेरे हैंड रिटन नोट्स ले सकते हैं बाल विकास के। ये बाल विकास के हैंड रिटन नोट्स हैं जिसमें सारे सब्जेक्ट्स को मैंने कवर करा है। जहां पर चार्ट की सहायता है मैंने चार्ट बनाया है, जहां पर कंटेंट यानी कि लिखने की वो है वहां पर मैंने लिखा भी है। तो थ्योरी भी है इसमें, सारी चीजें हैं। बाल विकास का कोर्स है, ये पीडीएफ आप लोग ले सकते हैं, हर चैप्टर के अलग पीडीएफ हैं। इसकी छोटी सी मैंने फीस रखी है जिसको आप पेटीएम वगैरह या यूपीआई के माध्यम से इसको पे कर सकते हैं, है ना। तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आपको पेमेंट करके स्क्रीनशॉट इस पर भेज देना है। वहां पर मैं आपको ये जो कोर्स है सीडीपी का वो प्रोवाइड करवा दूंगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं और अपना सबसे पहले परिवार की अवधारणा के बारे में जानेंगे। देखिए, जो भी चैप्टर मैं आपको पढ़ाऊंगा आगे, तो जो भी टॉपिक हो, मान लीजिए कोई भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं तो उस टॉपिक की अवधारणा आपको समझ में आनी चाहिए, यानी कि उसका एक ओवरव्यू आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए कि वास्तव में परिवार है क्या। परिवार को आप समझ जाएंगे, उसके बाद उसमें जितना भी कंटेंट है वो आप फिर आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
परिवार क्या है? तो एक संस्था है। क्या है परिवार? संस्था है। कैसी संस्था है? सामाजिक संस्था। कैसी है? सामाजिक संस्था। ये संस्था महत्वपूर्ण है, क्योंकि सही बात है, महत्वपूर्ण है, सर्वव्यापी है और प्राथमिक है। प्राथमिक यानी कि पहली संस्था है। जब बच्चे का जन्म होता है तो पहली संस्था उसको कौन सी मिलती है? परिवार मिलती है। तो परिवार क्या है? ये एक संस्था है, सामाजिक संस्था है, सर्वव्यापी है, महत्वपूर्ण है और कैसी सामाजिक संस्था है? प्राथमिक यानी कि पहली सामाजिक संस्था है ना। और चलिए आगे बढ़ते हैं। परिवार समाज की बुनियादी इकाई है। इसको परिवार को समाज की बुनियादी इकाई भी कह सक-, कहते हैं, है ना। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये भी आप याद करिएगा। परिवार में रक्त संबंधों का होना आवश्यक है। अगर किसी परिवार में रक्त संबंध नहीं होंगे तो आप उसको परिवार भले ही मान लें, लेकिन वो परिवार नहीं होता है। परिवार में क्या है? ब्लड रिलेशन होने जरूरी है। प्लेटो ने परिवार को जीवन, जीवन की प्रारंभिक पाठशाला कहा है, तो ये भी फैक्ट आप याद कर लीजिए। प्लेटो के द्वारा कहा गया है, प्लेटो ने परिवार को जीवन की प्रारंभिक पाठशाला कहा है, है ना। और गांधी जी ने भी परिवार के बारे में अपनी एक डेफिनेशन दी है कि बालक को प्रथम पांच वर्षों में जो शिक्षा मिलती है वह फिर कभी नहीं मिलती। यानी कि गांधी जी के कहने का मतलब है कि प्रथम पांच वर्षों में सारी शिक्षा बच्चे को उसके परिवार से मिल जाती है, है ना। चलिए, एक मनोवैज्ञानिक हैं इलियट और मेरिल। इल-, इलियट और मेरिल महोदय ने परिवार के बारे में एक छोटी सी परिभाषा दी है, वो भी आप याद कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। परिवार विविध कार्यों वाली संस्था है। इसका मतलब ये है कि बहुत सारे कार्य उस परिवार में होते हैं, यानी कि विविध कार्यों वाली संस्था। बहुत सारे कार्य होते हैं, कृषि का कार्य कोई और करता है, घर का कार्य कोई और करता है, बच्चे स्कूल जाते हैं, खेलते हैं। तो विविध कार्यों वाली संस्था एक परिवार को बोला गया है, किसके द्वारा? इलियट और मेरिल महोदय के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट है कुछ परिवार की अवधारणा के बारे में, है ना। अब आपको यहां से समझ में आ गया परिवार क्या है, एक सामाजिक संस्था है, महत्वपूर्ण है और बच्चे के लिए प्राथमिक है। बुनियादी इकाई होती है ये। हमारे भारत में समाज की बुनियादी इकाई क्या होती है? परिवार होती है। इसमें ब्लड रिलेशन होने चाहिए। जीवन की पहली पाठशाला होती है ये। ये प्लेटो ने कहा है। गांधी जी ने ये कहा है कि पांच वर्षों में जो शिक्षा मिलती है फिर वो कभी नहीं मिलती। इलियट और मेरिल महोदय ने इसके बारे में बोला है कि परिवार विविध कार्यों वाली संस्था है, यानी बहुत सारे कार्य इसमें होते हैं। तो ये इतना परिवार की अवधारणा है, आपको समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं, अब इसकी उत्पत्ति के बारे में जान लेते हैं। जैसे कोई भी टॉपिक हम पढ़ रहे हैं तो उस टॉपिक को हम देखते हैं ना कि ये इस शब्द का जो कहाँ से निकला है, ये शब्द, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो ऐसे ही परिवार हिंदी रूपांतरण है किसका? इंग्लिश का। इंग्लिश में फैमिली का, फैमिली का हिंदी रूपांतरण है। और फैमिली क्या है? एक लैटिन वर्ड है, लैटिन वर्ड है फेमिलस। ये फेमिलस लैटिन वर्ड से मिला है, बना है फैमिली, और इसका हिंदी में रूपांतरण है परिवार, है ना। तो ये चीज आप याद रखेंगे। परिवार दो तरह के होते हैं दोस्तों, एक होता है एकल परिवार, एक होता है संयुक्त परिवार, है ना। एकल परिवार, एकल परिवार कौन सा होता है? जिसमें माता-पिता और उनके बच्चे होते हैं, जिसमें माता-पिता केवल और उनके बच्चे, उसको हम एकल परिवार कहते हैं। संयुक्त परिवार किसको कहते हैं?
दादा दादी, चाचा चाची, माता पिता, भाई बहन, इसमें सभी सम्मिलित होते हैं, है ना। तो इसको हम संयुक्त परिवार कहते हैं। अब इनकी अलग अलग विशेषताएं हैं, बहुत सारी विशेषताएं। एकल परिवार की क्या विशेषताएं हैं, संयुक्त परिवार की क्या विशेषताएं हैं, तो बताने की जरूरत नहीं है। बहुत सारी चीजें जैसे सहयोग करने की भावना है, है ना। तो सहयोग करने की भावना बच्चा कहाँ से सीखेगा? संयुक्त परिवार से सीखेगा, है ना। जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि वसुदेव कुटुंबकम की भावना बच्चा किस परिवार में सीखेगा? एकल परिवार, संयुक्त परिवार, दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं है, ऐसे करके कोई मान लीजिए प्रश्न आ गया। तो यहां पर आपको लगाना है कि वसुदेव कुटुंबकम की भावना बच्चा संयुक्त परिवार में सीखता है, सहयोग करने का विकास उसका सर यहाँ पर होता है। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं जिसका जवाब आपको कमेंट्स में देना है, है ना। पूरे विश्व में ज्यादातर परिवार कैसे परिवार पाए जाते हैं? विश्व में ज्यादातर जो परिवार हैं वो कैसे हैं, एकल हैं या फिर संयुक्त हैं? इसका जवाब आपको देना है नीचे कमेंट्स में। उसको थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन कर देना, क्योंकि बाद में मैं सारे कमेंट्स आपके पढ़ूंगा, उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देना, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व के सारे, विश्व के जो परिवार हैं, ज्यादातर परिवार कैसे होते हैं, ये कमेंट्स करना है। आपको यहां से समझ में आ गया परिवार कहां से निकला है, किस तरह के यानी कि कितने प्रकार के होते हैं, ये सारी चीजें। अब कुछ परिवार का महत्व के बारे में जान लेते हैं। सी टेट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, बाकी के यूपी टेट एमपी टेट के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए इसका महत्व जान लेते हैं कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, एक फैमिली की क्या इंपॉर्टेंस है। तो जीवन का प्रारंभ है वो कहां से होता है? परिवार से। जीवन का प्रारंभ बच्चे का कहां से होता है? परिवार से। उसकी प्रारंभिक एवं मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कहां पर होती है? परिवार में, है ना। जितनी भी उसकी जरूरत की चीजें हैं उसको कहां मिलती हैं? परिवार में। तो ये सबसे बड़ा महत्व हो गया परिवार का, है ना, क्योंकि जीवन का प्रारंभ भी वहीं से होगा और उसकी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं वो कहां से पूरी होंगी? परिवार में। तो ये सबसे पहला महत्व हो गया। दूसरा है, परिवार में ही बालक व्यक्तित्व और चरित्र की नींव पड़ती है। बालक की पर्सनैलिटी यानी कि व्यक्तित्व कैसा होगा ये कहां से डिसाइड होगा? परिवार से। उसका जो चरित्र है वो कैसा होगा? परिवार से। तो ये इंपॉर्टेंट परिवार इसलिए भी है क्योंकि बच्चे की पर्सनैलिटी और उसका चरित्र की नींव भी वहीं से शुरू होती है। आगे देख लेते हैं, परिवार में रहकर व्यक्ति समाज के तौर तरीके सीखता है, उनकी मान्यताओं को सीखता है, आदर्श, परंपराओं, सामाजिक मूल्य और उत्तरदायित्व का ज्ञान, ये सारी चीजें बच्चे को कहां से मिलती हैं? परिवार से। और इसलिए परिवार क्या है? इंपॉर्टेंट है। तौर तरीके, सारी मान्यताएं, आदर्श, परंपरा, सारी चीजें और ये सारी चीजें बच्चा कहां से सीखेगा? परिवार से। आगे है, परिवार द्वारा प्रदान की जाने वाली शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा होती है, है ना। अब देखिए, औपचारिक शिक्षा कौन सी शिक्षा होती है? जहां पर समय, स्थान और वो सारी चीजें निश्चित होता है। और समय, स्थान, मान लीजिए कोई एक टीचर, सारी चीजें निश्चित कहां पर हैं? एक स्कूल में। तो स्कूल में औपचारिक शिक्षा हो गई। अनौपचारिक शिक्षा वो होती है जहां पर समय स्थान निश्चित नहीं हो, यानी कि घर में बच्चे के सीखने का कोई समय नहीं है, अपने बड़ों से हमेशा सीखता रहता है, कोई निश्चित समय नहीं है इसके लिए, है ना। तो वो अनौपचारिक शिक्षा होगी। तो परिवार में शिक्षा कैसी होती है? अनौपचारिक।
परिवार को समाज का लघु रूप कहते हैं एवं बालक बालक की प्रथम पाठशाला कहते हैं। तो ये भी सही बात है क्योंकि उसकी माँ उसकी पहली टीचर होती है है ना? तो ये भी चीज़ आप याद रखेंगे। इसके अलावा जैसे शिक्षा का अधिकार है, जैसे एक मूल अधिकार में जोड़ दिया गया है, वैसे ही उसके अलावा अनुच्छेद इक्यावन क में ये एक कर्तव्य बना दिया गया है माता पिता का कि वो अपने बच्चे को शिक्षा के अवसर प्रदान करें। तो ये भी बात आपको पता होना चाहिए। माता पिता का कर्तव्य है कि बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान कराए जाएँ। इसको एक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य बना दिया गया है अनुच्छेद इक्यावन में इक्यावन क जोड़कर, है ना? तो ये चीज आपको पता लग गई यहाँ से परिवार का महत्व, एक बच्चे के लिए परिवार का कितना महत्व है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं, महत्वपूर्ण तथ्य, है ना? अब महत्वपूर्ण तथ्य में सबसे पहले जो तथ्य है वो ये है कि प्राचीन जो हिंदू परिवार हैं उनमें स्त्रियों की जो स्थिति है वो प्रतिष्ठापूर्ण थी। अब प्राचीनतम परिवारों की बात कर रहा है, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता में परिवार कैसे थे? मातृसत्तात्मक, यानी कि जो माताएँ हैं, जो देवी हैं, वो सारी चीजें है ना, तो जो औरतें हैं उनको ज्यादा वैल्यू दी जाती थी। तो प्राचीन हिंदू परिवारों की बात करें तो स्थिति कैसी थी? ठीक ठाक थी, प्रतिष्ठापूर्ण थी, है ना। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता में तो मातृसत्तात्मक परिवार था, फिर आगे जाके जो वैदिक सभ्यता आई, वैदिक काल आया, उसमें परिवार कैसा हो गया? पितृसत्तात्मक हो गया, है ना। तो प्राचीन की बात करें तो स्थिति प्रतिष्ठापूर्ण थी, है ना, क्योंकि देवी देवी देवताओं की जो मूर्तियाँ थी, तो देवियों की जो मूर्ति है उनका भी पूजन किया जाता था, है ना। चलिए, पारिवारिक विघटन किसको कहते हैं? एक कौन, एक वो है यहाँ पर, ये आपसे पूछा जाता है, एक टर्म है पारिवारिक विघटन किसको कहते हैं। तो देखिए इसके बारे में जानते हैं। परिवार के सदस्यों में यदि यदि मतैक्य यानी कि सभी का मत एक होना, मतैक्य एवं निष्ठा, सभी को सम्मान देने की बात, अगर वो चीज समाप्त हो जाती है तो उसको परिवार विघटन कहते हैं, है ना। इसके अलावा पूर्व संबंधों का टूट जाना, यानी कि जो पहले के संबंध है वो टूट चुके हैं, पारिवारिक जो चेतना है वो समाप्त हो चुकी है, अलगाव की स्थिति पैदा हो गई है, यानी कि दो लोग एक दूसरे से अलग हो रहे हैं, और ये सारी चीजें क्या कहलाती हैं? पारिवारिक विघटन में आती हैं, है ना। तो आप याद रखेंगे पारिवारिक विघटन का मतलब क्या है? सभी में मतैक्य और निष्ठा समाप्त हो जाना, परिवार का अलगाव की स्थिति पैदा हो जाना, परिवार का टूट जाना, जो संबंध है वो टूट जाना, उसको क्या कहते हैं? पारिवारिक विघटन कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक शारदा एक्ट है, ये बहुत पूछा जाता है। शारदा एक्ट बाल विवाह से संबंधित है, इसको आप याद रखेंगे। शारदा एक्ट रिलेटेड है किससे? बाल विवाह से। अच्छा, ये एक्ट कब लाया गया था? नीचे कमेंट्स करके आप बताएँगे, नीचे कमेंट्स सेक्शन में आप बताएँगे कि शारदा एक्ट कब लागू किया गया था। ऐसे ही एक एक्ट है कन्या भ्रूण परीक्षण, जो कन्याओं का वहाँ पर परीक्षण कर लिया जाता है कि लड़का है या फिर लड़की, तो कन्या भ्रूण परीक्षण और तथा गर्भपात, इसको प्रतिबंधित कर दिया था 1994 यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे में। उन्नीस सौ चौरानवे में कन्या भ्रूण परीक्षण और गर्भपात को प्रतिबंधित कर दिया गया था, इसको बैन कर दिया गया था। चलिए एक आनुवांशिकता है, परिवार से रिलेटेड है। आनुवांशिकता आपको पता है ना, हेरिडिटी, जो गुण है माता पिता के वो संतान में ट्रांसफर होते हैं, आनुवांशिक चीजें होती हैं। तो ये परिवार से संबंधित है, इसलिए मैंने इसको रखा है। और हेरिडिटी के जो जनक हैं ग्रेगर जॉन मेंडल, इनको कह, इनको कहा जाता है आनुवांशिकता के जनक। आनुवांशिकता के जनक कौन है? Gregor John Mendel. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं परिवार के बारे में। दोस्तों यहाँ पर पहला चैप्टर ईवीएस का परिवार हमने कंप्लीट कर लिया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। इसको लाइक करना है, शेयर करना है। पहली बार आए चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना है, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।